Sitamarhi के नवनिर्वाचित सांसद देवेश चंद्र ठाकुर को लीगल नोटिस थमा दिया गया है। दरअसल उन्होंने मुस्लिम और यादव को लेकर जो बयान दिया था उसके बाद कांग्रेस एक्शन में है। कांग्रेस के पॉलिटिकल कमेटी के सदस्य हैं डॉक्टर चंद्रिका प्रसाद यादव, उन्होंने लीगल नोटिस दिया है, हमारे साथ मौजूद हैं। क्या ज़रूरत पड़ गई सर, लीगल नोटिस आपने दे दिया?
ऐसा है कि संवैधानिक पद पर रहते हुए और वो जीतने के बाद भारत के संविधान के विपरीत जाति, धर्म, मजहब का उपहास किया है, खास करके अकलियत, यादव, वैश्य और कुशवाहा जातियों को प्रति घृणा का भाव से उन्होंने ये बयान दिया कि मैं उन लोग का काम नहीं करूंगा, जबकि संविधान में आर्टिकल में कहीं कुछ नहीं लिखा हुआ है कि कास्ट क्रीड के बुनियाद पर आप किसी का काम करें या ना करें।
10 दिनों का समय दिया गया है कि 10 दिनों में माफ़ी मांग लीजिए, आगे क्या करेंगे अगर माफ़ी नहीं मांगते तो?
10 दिनों का टाइम मैंने इसलिए दिया है कि 10 दिन के अंदर अगर माफ़ी मांग लेते हैं शपथ ग्रहण के पहले तब तो ठीक है, लेकिन 10 रोज के अंदर नहीं माफ़ी मांगते हैं, अगर वो शपथ ग्रहण लेते हैं तो उनके विरुद्ध मैं परिवाद दाखिल MLA MP court में करूंगा और कानून सम्मत कार्रवाई करूंगा और उनको सज़ा का जो प्रोविज़न है सज़ा भी होगी, उनकी मेमोरी भी जाएगी, वो फिर वो सांसद भी नहीं रह पाएंगे।
पूर्व में भी आपने कई नेताओं को नोटिस दिया है ऐसे ऐसे मामलों पर, कई लोगों ने माफ़ी मांगी है, क्या लगता है यहाँ पर भी आपकी जीत होगी?
बिल्कुल जीत होगी। थोड़ा सा भी उनमें इस बात का मतलब जो है लज्जा शर्म होगा तो ज़रूर माफ़ी मांगेंगे, चूँकि करोड़ों लोग की भावनाओं पर उन्होंने आँच पहुंचाया है। इस तरह का बात करना कहीं संवैधानिक के अनुकूल नहीं है, इसलिए हमको भरोसा है, पढ़े लिखे आदमी हैं, बड़े पद पर कॉन्स्टिट्यूशनल रह चुके हैं, निश्चित तौर पर माफ़ी मांगेंगे। और अगर माफ़ी नहीं मांगे तो मैं परिवाद MLA MP court में दाखिल करूंगा और उनको निश्चित तौर पर मतलब मेमोरी भी ख़त्म होगी और सजाए भी होगी।
सज़ा भी होगी अगर माफ़ी नहीं मांगते हैं देवेश चंद्र ठाकुर। जो लीगल नोटिस है वो डॉक्टर चंद्रिका प्रसाद यादव ने भेज दिया है और माफ़ी मांगने की जो बात है वो 10 दिनों के अंदर करनी है। Aryan Anand, ABP news, Patna.